आप सभी को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Jobs 4U में। और देखिए आज जो नई अपडेट आई है Indian Army कोर्ट से, डायरेक्टली ऑफिसर्स बनने का मौका आपको मिल रहा है। तो जो कैंडिडेट एलिजिबल होंगे वो ज़रूर अप्लाई करिएगा। आप मेरे को कुछ ही समय दीजिए, दो से तीन मिनट के अंतर्गत वीडियो को पूरा समझा के ख़त्म कर दूंगा, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा आप लोग का, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट को वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और नाउ जैसे मैंने आपको बताया, ये जो वैकेंसीज आउट हुई है Indian Army की ओर से और डायरेक्ट यहाँ पे आपको मौका है ऑफिसर्स बनने का। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं बता देता हूँ टोटल वैकेंसीज की। तो टोटल वैकेंसीज एक सौ नवासी पोस्टेज में वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। उसके बाद अगर आप इस वैकेंसीज को ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जाना होगा इसके लिए आपको इसके ऑफिशियल साइट में, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल सक मिल जाएगा। उसके बाद इस वैकेंसी की लास्ट डेट तेईस जून को है और आप सभी को पता ही होगा कि ये जो वैकेंसीज की अपडेट आई थी वो आई थी पच्चीस मई दो हज़ार इक्कीस से ऑनलाइन अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। तो आप लोग ज़रूर इसको अप्लाई कर सकते हैं अगर इंटरेस्टिंग हो तो। और एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहता हूँ यार, इस वैकेंसी में वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जो अनमैरिड होंगे, ठीक है। और इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं Indian Army जो एसएससी वैकेंसीज के लिए जो टोटल पोस्टेस निकाला है अकॉर्डिंग टू मेल और फीमेल के, तो देखेंगे जो एसएससी और ये जो वैकेंसीज आउट हुई है ना वो टेक्निकल ब्रांच वालों के लिए है, तो एटलीस्ट इसलिए आपको थोड़ा सा बी केयरफुल हो रहना होगा। ओके then आप आगे मैं आपको बताऊँगा इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ एसएससी टेक के लिए, वो फीमेल मतलब मेल कैंडिडेट्स के लिए। तो मेल के लिए यहाँ पे टोटल एक सौ पचहत्तर पोस्ट में वैकेंसी आउट हुई है यार। उसके बाद यहाँ पे एसएससी डब्ल्यू है ना, एसएससी डब्ल्यू टेक के लिए जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए उनके लिए यहाँ पे टोटल चौदह पोस्ट में वैकेंसीज आउट हुई है। अब आगे बढ़ते हैं और यहीं पे हम लोग बात कर लेते हैं एज लिमिटेशन की। तो देखिए एज लिमिटेशन में यहाँ पे मिनिमम बीस वर्ष रखी गई है और मैक्सिमम सत्ताईस वर्ष की एज क्राइटेरिया यहाँ पे रखी गई, यानी कि उम्मीदवार का जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे से लेके एक अक्टूबर दो हज़ार एक के बीच होना चाहिए। ओके then यहाँ पे हम लोग बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता की। तो देखिए इसके लिए शैक्षणिक योग्यता इंजीनियरिंग, अगर आपने इंजीनियरिंग कंप्लीट कर ली है या फिर आप फाइनल ईयर में हैं तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जब से ट्रेनिंग जब ट्रेनिंग शुरू होगा तो उसके बारह सप्ताह के भीतर में आपको जो आपकी डिग्री मतलब फाइनल की डिग्री है वो आपको सबमिट करनी होगी। Then उसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं ट्रेनिंग पीरियड की। तो देखिए आपका जो ट्रेनिंग पीरियड जो टोटल चलना है वो उनचास सप्ताह की होगी और जो कैंडिडेट सक्सेसफुली ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हैं उनको मद्रास यूनिवर्सिटी की ओर से डिफेंस मैनेजमेंट एंड स्टैटिक्स है ना, मतलब स्टैटिक्स स्टडी की ओर मतलब ना पीजी की डिप्लोमा दिया जाएगा। ओके then तो एक बार और इसको रिपीट कर देता हूँ, जो कैंडिडेट सक्सेसफुली ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेते हैं उनको मद्रास यूनिवर्सिटी की ओर से defence management and state strategic studies में पीजी का डिप्लोमा दिया जाएगा। ओके then देखिए आपको और सारा चीज़ इसका जो डिस्क्रिप्शन में आप चेक करना, वहाँ पे ऑफिशियल साइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे ऑफिशियल साइट में ही आपको जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन वो मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप लोग अच्छे से रीड कर सकते हैं, वहाँ पे और सारा चीज़ क्लैरिफाई हो जाएगा। Then देखिए चूँकि मेरे को वीडियो शॉर्ट में बनाना है लेकिन आपको शॉर्ट टर्म में ही बहुत अच्छे तरीके से समझाना है, इसलिए मैं इसको थोड़ा शॉर्ट में बना रहा हूँ वीडियो को। ओके देन यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो सिलेक्शन प्रोसीजर बिल्कुल सिंपल है यार, इसमें ना आपको एग्जाम क्लियर करना है ना इसके लिए आपको कोई रिटर्न बेस या फिर फिजिकल टेस्ट दिलाने की ज़रूरत नहीं है। केवल जो कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करेंगे उनका यहाँ पे जो इंजीनियरिंग डिग्री में प्राप्त मार्क्स के आधार पर है ना, जो कैंडिडेट्स हैं उनका यहाँ पे एसएससी एसएसबी यहाँ पे इंटरव्यू लेगा और इंटरव्यू के लिए जो आपका मार्कशीट है उसी के आधार पर आप लोग का शॉर्ट लिस्ट निकाला जाएगा। उसके बाद जो आपका एसएसबी इंटरव्यू के मतलब एसएसबी इंटरव्यू पाँच दिन का होगा। एग्जाम के दो स्टेज होंगे। फर्स्ट स्टेज करने मतलब जो कैंडिडेट फर्स्ट स्टेज को क्लियर करेंगे उनको दूसरे स्टेज में इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ओके देन तो आपको एक चीज़ समझना होगा, इसमें कोई भी प्रकार का आपको रिटर्न टेस्ट दिलाने की जरूरत नहीं, केवल इंटरव्यू होगा जो पाँच दिन का होगा और वो भी दो चरणों में होगा। ओके, जो फर्स्ट इंटरव्यू क्लियर करेंगे वही कैंडिडेट दूसरे इंटरव्यू के लिए जाएंगे। ओके देन तो आई होप यार ये ये वैकेंसी का अपडेट आप लोग को पसंद आई होगी। और एक चीज़ और है कि अब आपको लगेगा कि इसमें फ़ीस की रिक्वायरमेंट क्या हुई, तो किसी भी कैंडिडेट को इसमें फ़ीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो की इन्फॉर्मेशन अगर आपको सही लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और आपके जो भी डाउट्स होते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिर चलिए मिलते हैं और ऐसी नई अपडेट के साथ, तब तक सबको bye bye, have a great day, जय हिंद, वंदे मातरम।